हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दो बहुत ही कमाल के बजट स्मार्टफोन्स। एक तो है सैमसंग Galaxy M55s, ये सैमसंग का लेटेस्ट फोन है दोस्तों, ये आपको मिलता है बीस हज़ार का। और दूसरी तरफ है iQOO का Z9s, ये भी iQOO का लेटेस्ट फोन है दोस्तों और ये भी आपको बीस हज़ार का मिल जाता है। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा दोनों में क्या क्या खूबियां हैं और आपको दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए। तो जानने के लिए वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा, लाइक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और कोई सा भी स्मार्टफोन कुछ भी आपको खरीदना हो तो डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक है, वहां से जरूर खरीदिएगा। कई बार सेल लग जाती है, रेट काफी डाउन हो जाते हैं। दोस्तों सैमसंग Galaxy M55s के साथ अनबॉक्स करते ही सबसे पहले ऊपर की तरफ ये मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें सिम इजेक्टर टूल है, अंदर यूजर मैनुअल दिए गए हैं। इसके बाद जो है दोस्तों आपको फोन मिल जाता है रैपर के अंदर, कवर तो आपको बॉक्स में नहीं मिलता। ये व्हाइट कलर में आपको जो है दोस्तों कुछ इस तरीके से रैप्ड जो है आपको एक केबल दी गई है जो कि आपको जो है टाइप सी केबल मिलती है। लेंथ और क्वालिटी काफी बढ़िया है, लेकिन सैमसंग के इस फोन में दिक्कत यह है दोस्तों बीस हजार में चार्जर नहीं दिया गया, ना कवर मिलता ना चार्जर। चलिए देखते हैं iQOO के साथ क्या क्या मिलता है दोस्तों Z9s के साथ। तो अनबॉक्स करते ही सबसे पहले फोन मिल जाता है रैपर के अंदर। इसके बाद जो है दोस्तों आपको इसके अंदर जो है इस तरीके से एक कवर रखा हुआ मिल जाता है, उसको निकाल के मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे सिंपल ट्रांसपेरेंट कवर मिलता है, कम से कम दिया गया है, ये चीज बढ़िया है। इसके बाद जो है दोस्तों आपको यूजर मैनुअल मिल जाते हैं इस तरीके के लुक में, और एक दी गई है व्हाइट कलर में केबल जो कि आपको मिल जाती है दोस्तों टाइप सी केबल। तो लेंथ और क्वालिटी इसकी केबल की भी अच्छी है, लेकिन सैमसंग की केबल थोड़ी ज्यादा बढ़िया क्वालिटी में है। तो चार्जर जो है दोस्तों उसके साथ नहीं मिलता, लेकिन केबल की क्वालिटी उसकी बढ़िया है। बाकी iQOO के साथ चार्जर मिल जाता है दोस्तों बॉक्स में चौवालीस वॉट का। सैमसंग के अंदर भी आपको 45 वॉट की चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है और इसके साथ आपको इतना चार्जर जो है बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है, तो अलग से खरीदने की जरूरत नहीं है। फिर भी बॉक्स के कंटेंट्स आपको iQOO के साथ ही बढ़िया मिलते हैं, सेम रेट में चार्जर भी है और कवर भी है बॉक्स में। चलिए बात करते हैं दोस्तों डिजाइन के बारे में। तो सैमसंग के अंदर जो है दोस्तों मेरे पास ये ब्लू कलर और दूसरी तरफ ग्रीन टाइप का कलर आपको iQOO में इस तरीके के लुक में मिल जाता है। दोनों का करीब से मैं आपको डिजाइन दिखाता हूँ। दोनों ही के अंदर आपको जो है दोस्तों प्लास्टिक के टाइप का डिजाइन दिया गया है, वो भी ग्लॉसी फिनिश में। तो इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो है दोस्तों कुछ इस तरीके से ग्लॉसी फिनिश में डिजाइन मिलता है, काफी ज्यादा शाइनी आपको दोनों स्मार्टफोन्स मिल जाते हैं। लेकिन बैक पैनल की क्वालिटी दोनों के अंदर आपको एक जैसे टाइप की मिल जाती है, मतलब स्क्रैचेस के चांसेस आने के काफी ज्यादा है, तो वो चीज देखने को मिलती है। क्वालिटी जो है डिजाइन की दोनों के अंदर एक जैसे टाइप की दी गई है। iQOO के अंदर आपको ऑरा लाइट भी मिल जाती है दोस्तों, तो नीचे की तरफ आपको कैमरे के नीचे जो है ऑरा लाइट दी गई है, तो ये फीचर इसके अंदर आपको काफी कमाल का मिलता है। और जो है दोस्तों दूसरी तरफ सैमसंग के अंदर आपको जो है बैक पैनल का कलर थोड़ा और ज्यादा बढ़िया मिलता है। इसके अंदर आपको मल्टीपल कलर्स के इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं, तो ये और ज्यादा जो है दोस्तों मतलब मल्टीपल कलर्स के साथ आता है। iQOO के अंदर आपको थोड़ी सी डिजाइनिंग देखने को मिलती है, लेकिन वो इतनी ज्यादा चमकती नहीं है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कैमरे का मॉड्यूल ज्यादा बड़ा है iQOO का, बाकी जो है बैक पैनल का जो कलर है वो आपको सैमसंग में बढ़िया मिलता है। लेकिन फिर भी इन दोनों फोन्स में सैमसंग का डिजाइन ज्यादा बढ़िया है, एक तो लुक वाइज भी ज्यादा अच्छा है, दूसरा इसके अंदर आपको ये फोन बहुत ही सुपर लाइट मिलता है, बहुत हल्का फोन है। तो इस वजह से जो है दोस्तों स्मार्टफोन आपको Galaxy M55s जो है दोस्तों ज्यादा जो है आपको बढ़िया मिल जाता है डिजाइन में, क्योंकि हल्का बहुत है, ये लाइट वेट है। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में, तो सैमसंग के अंदर आपको सुपर एमोलेड प्लस डिस्प्ले दी गई है। iQOO के अंदर आपको जो है दोस्तों एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है। क्वालिटी के अंदर कितना फर्क है, कौन सा फोन बेस्ट है दोस्तों डिस्प्ले को लेकर, वो चीज मैं आपको दिखाता हूँ।
तो यहाँ पे आपको जो है दोस्तों यूजर इंटरफेस मिल जाता है कुछ इस तरीके से। आप दोनों फोन्स में आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाएंगी। तो चलाने में जो है दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन्स आपको काफी बढ़िया मिल जाते हैं, लेकिन जो है सैमसंग के अंदर आपको यूआई ज्यादा बढ़िया दिया गया है। इसके अंदर आपको सैमसंग का वन यूआई मिलता है। तो इसके अंदर आपको M55s के अंदर जो है दोस्तों यूजर इंटरफेस जो है बहुत ही कमाल का मिल जाता है। ये चलाने में काफी बढ़िया लगता है। आईकू के कंपैरिजन में ज्यादा बढ़िया यूआई मुझे भी पर्सनली सैमसंग का ही लगता है दोस्तों आईकू के कंपैरिजन में। इसके अलावा जो स्मूथनेस आपको मिलती है दोनों फोन्स में वो किसमें ज्यादा बेटर है, स्मूथ जो है कौन सा फोन ज्यादा है, तो वो चीज मैं आपको दिखाता हूँ। तो चलते हैं सेटिंग्स के अंदर। तो यहाँ पे आपको जो है दोस्तों रिफ्रेश रेट जो दिया गया है दोनों ही स्मार्टफोन्स के अंदर आपको जो मिलता है दोस्तों वन ट्वेंटी हर्ट्ज मिल जाता है। तो स्मूथनेस जो आपको देखने को मिलती है दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन्स के अंदर वो काफी कमाल की मिलती है और एक जैसे टाइप की। तो स्मूथनेस को लेकर आपको दिक्कत नहीं होगी, जैसी स्मूथनेस आपको सैमसंग में मिलती है वैसे ही आईकू के अंदर दी गई है। बाकी यूआई को लेकर सैमसंग बढ़िया है और जो है डिजाइन को लेकर सैमसंग अच्छा है, बॉक्स के कंटेंट्स में आईकू बढ़िया है। और अब देखते हैं दोस्तों डिस्प्ले की जो क्वालिटी है, कलर्स है, ब्राइटनेस है, वो किसके अंदर आपको ज्यादा अच्छे दिए गए हैं। डिस्प्ले के डिजाइन को लेकर कौन सा स्मार्टफोन आपको ज्यादा बढ़िया मिलता है प्राइस के हिसाब से। तो यहाँ पर जो है दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन्स के अंदर आपको जो है पंच होल कैमरे वाला डिजाइन दिया गया है कुछ इस तरीके के लुक में। लेकिन सैमसंग के अंदर आपको मिलती है दोस्तों फ्लैट डिस्प्ले, इसके अंदर आपको जो है दोस्तों फ्लैट डिस्प्ले दी गई है। आईकू के अंदर आपको मिल जाती है कर्व डिस्प्ले। तो डिस्प्ले का जो डिजाइन है दोस्तों आईकू के अंदर आपको ज्यादा बढ़िया मिलता है। इसके अंदर आपको डिस्प्ले दी गई है कर्व, वो भी सेम रेट में। एजिस बेजल्स भी आपको आईकू की डिस्प्ले के थोड़े और ज्यादा कम मिल जाते हैं दोस्तों। और साइज में भी जो है दोस्तों मतलब थोड़ा सा जो है आईकू का स्मार्टफोन ज्यादा बड़ा मिल जाता है। तो डिस्प्ले के डिजाइन को लेकर जो है काफी बड़ा फर्क है, आईकू का स्मार्टफोन ज्यादा बढ़िया आपको मिलता है Z9s। इसके अंदर आपको जो है दोस्तों डिस्प्ले का डिजाइन बढ़िया दिया गया है। सैमसंग की डिस्प्ले के कलर्स थोड़े और ज्यादा बेटर है दोस्तों, डिस्प्ले की क्वालिटी इसमें बढ़िया है। बाकी ब्राइटनेस मुझे जो है दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन्स की ठीक ठाक लग रही है, आईकू की थोड़ी सी ज्यादा बेटर लग रही है, लेकिन इतना बड़ा मेजर फर्क नहीं है। बस मैं आपसे यही कहूंगा क्वालिटी में आपको आईकू के अंदर भी दिक्कत नहीं होगी, बाकी डिजाइन को लेकर आईकू ज्यादा बढ़िया है। तो मुझे तो आईकू ज्यादा अच्छा लगा क्योंकि क्वालिटी भी बढ़िया है, डिजाइन भी ज्यादा बढ़िया है और जो है सैमसंग में भी क्वालिटी अच्छी है, लेकिन डिस्प्ले फ्लैट है। लेफ्ट साइड पर सैमसंग में सिम की ट्रे दी गई है, आईकू में नीचे की तरफ मिलती है और दो सिम कार्ड फाइव जी के लगा सकते हैं। बाकी चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर, माइक मिल जाता है नीचे की तरफ। साइड में आप देखेंगे वॉल्यूम के बटन और पावर के बटन है। फिंगरप्रिंट स्कैनर दोनों में साइड में नहीं है दोस्तों, डिस्प्ले के अंदर ही है। ये चीज दोनों में काफी बढ़िया है। दोनों फोन्स के अंदर आपको जो है दोस्तों यहाँ पे नॉइस कैंसिलेशन माइक दिया गया है ऊपर की तरफ, तो ये चीज भी आपको दोनों के अंदर एक जैसे टाइप की मिल जाती है। बात करी जाए दोस्तों रैम और स्टोरेज की, तो इन दोनों फोन्स के अंदर आपको दी गई है आठ जीबी रैम, एक सौ अट्ठाईस जीबी इंटरनल स्टोरेज। तो दोनों फोन्स के अंदर आपको एट जीबी रैम मिल जाती है, one twenty eight GB internal storage. ये चीज आपको दोनों के अंदर एक जैसी टाइप की दी गई है। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो है एंड्रॉइड का लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है, एंड्रॉइड 14। ये चीज भी आपको दोनों के अंदर काफी कमाल की और एक जैसे टाइप की देखने को मिलती है। इसके अलावा दोस्तों बात करें बैटरी के बारे में, तो आपको सैमसंग में दी गई है पांच हजार एम एच की बैटरी, लेकिन आईकू में मिलती है पचपन सौ एम एच की बैटरी। बैटरी बैकअप दोनों के अंदर आपको एक दिन का आराम से मिल जाएगा। बाकी आईकू के अंदर थोड़ी बैटरी ज्यादा बढ़िया और इसके साथ चार्जर भी ज्यादा फास्ट है।
Fifty M P main camera दोनों के अंदर आपको मिलता है दोस्तों। इसके अंदर आपको जो है दोस्तों मतलब परफॉर्मेंस जो है दोनों के अंदर आपको ठीक ठाक मिल जाती है। बाकी मैं आपसे ये कहूँगा, जैसे अगर आपको कैमरे की वजह से स्मार्टफोन खरीदना है तो आप बीस हज़ार के बजट में वैसे और दूसरे भी ऑप्शन हैं, उनको भी आप देख सकते हैं। परफॉर्मेंस वैसे आपको दोनों ही के अंदर आपको सही मिल जाती है कैमरे की इन दोनों फोन्स के प्राइसिंग के हिसाब से। बाकी जो है दोस्तों, इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो है सैमसंग में दिया गया है Snapdragon seven gen one processor, iQOO में जी नाइन एस में दिया गया है दोस्तों Dimensity seventy three hundred processor. अब परफॉर्मेंस जो आपको मिलती है, प्रोसेसर जो मिलते हैं वो, वो जो है दोस्तों दोनों के अंदर आपको काफी बढ़िया मिल जाते हैं। अगर आप एक हैवी यूजर है, परफॉर्मेंस आपको ज्यादा बढ़िया चाहिए तो दोनों ही स्मार्टफोन्स आपको सही मिल जाते हैं। अगर आपको गेमिंग ज्यादा करनी है तो ये चीज़ आपको सैमसंग में भी अच्छी मिलती है, आईकू के अंदर भी बढ़िया मिलती है। तो दोनों ही स्मार्टफोन्स के अंदर आपको प्राइस के हिसाब से जो प्रोसेसर मिलते हैं काफी बढ़िया मिल जाते हैं। तो ये सारी खूबियां कमियां दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं आपको दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। देखिए दोस्तों, सैमसंग के अंदर जो चीज़ बढ़िया है, एक तो इसका डिजाइन जो है दोस्तों ज़्यादा बढ़िया, ज़्यादा हल्का फोन नहीं है, लाइट वेट है, इस वजह से काफ़ी बढ़िया बन जाता है। दूसरा इसका यूआई काफ़ी अच्छा है दोस्तों, चलाने में काफ़ी बढ़िया लगता है अंदर से। बाकी जो है दोस्तों इन दोनों स्मार्टफोन्स के अंदर प्रोसेसर बढ़िया मिल जाते हैं, रैम और स्टोरेज बराबर दी गई है, एंड्रॉइड 14 मिल जाता है, कैमरा दोनों के अंदर सही है, ज़्यादातर चीज़ें तो दोनों के अंदर एक जैसी हैं। बाकी सैमसंग की बड़ी खूबी ये है दोस्तों, डिज़ाइन काफ़ी बढ़िया है, मतलब हल्का फ़ोन है, दूसरा यूआई अच्छा है। और आईकू के अंदर आपको ये खूबियाँ बढ़िया मिल जाती हैं दोस्तों, इसके अंदर आपको चार्जर बॉक्स में मिल जाता है और डिस्प्ले कर्व दी गई है। तो वैसे मुझे दोस्तों इन दोनों फोन्स के कंपैरिजन में आईकू का जी नाइन एस ज़्यादा अच्छा लगा दोस्तों, क्योंकि डिस्प्ले कर्व इस वजह से ये पसंद आया। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको कौन सा अच्छा लगा कौन सा नहीं, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं करेगा तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप और फेसबुक पर। और दोस्तों आपको कोई सा भी स्मार्टफोन खरीदना है, कई बार सेल लगती रहती है, अभी भी सेल चल रही है तो स्मार्टफोन्स के प्राइसेस काफी कम हो जाते हैं और दूसरी चीजों के भी, तो आपको कुछ भी खरीदना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जरूर खरीदिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।